जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये अपनी मैराथन क्लास है जहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर होंगे। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं आज का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर एक है और सभी लोग वीडियो को लाइक कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर लेंगे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, भारतेंदु युग का एक अन्य नाम बताना है। बताइए, भारतेंदु युग का एक अन्य नाम माना जाता है सुधार काल, पुनर्जागरण काल, नवोत्थान युग या फिर नवीन युग। बताइए, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एक है और एक में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है लवली जी, अनीता जी, तनु जी और आस्था जी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी जो है वह सही आंसर होगा, पुनर्जागरण काल। पुनर्जागरण काल ए वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर होगा। राजन जी, आनंद जी, सभी लोग आ चुके हैं, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर दो पूछा गया है कि निम्न में से कौन मध्य प्रदेश की विजय राघवगढ़ रियासत की राजकुमार थे? कौन थे? प्रताप नारायण मिश्र थे या ठाकुर जगमोहन सिंह या अंबिका दत्त व्यास या फिर राधा कृष्ण दास? बताइए। क्वेश्चन नंबर दो में सही आंसर चयन करना है। क्रिएटिव आर्ट्स जी, क्या होगा सही आंसर? मध्य प्रदेश की विजय राघवगढ़ जो रियासत थी इसके राजकुमार थे, कौन थे? तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर होगा, ठाकुर जगमोहन सिंह। कौन थे? ठाकुर जगमोहन सिंह। विकल्प नंबर दो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तीन पूछा गया है कि भारतेंदु ने अपनी किस कृति में देसी राजाओं को रासब, रासब यानी कि गधा कहा है? बताइए किस कृति में भारतेंदु जी की वह कृति आपके लिए यहाँ पर चयन करना है। भारत दुर्दशा है या अंधेर नगरी है, चंद्रावली है या फिर नील देवी है। तीन का सही आंसर सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक जो है वह सही आंसर है, भारत दुर्दशा। भारत दुर्दशा आपका यहाँ पर जो सही आंसर होगा, विकल्प नंबर ये सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पीयूष प्रवाह पत्रिका का संपादन किसके द्वारा किया गया? क्वेश्चन नंबर चार में आपको यहाँ पर चयन करना है तन्मय जी, और जो टेलीग्राम में क्विज करवाए जाते हैं तन्मय शर्मा जी के द्वारा, उसका एक जो है समय बना लीजिएगा तन्मय जी कि कितने बजे जो है क्विज करवाने हैं, तो वहां पर आप टेलीग्राम ग्रुप में बता दिया करें सभी को। पीयूष प्रवाह पत्रिका का संपादन किसके द्वारा हुआ किया गया है?
तो चार में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि अंबिका दत्त व्यास। अंबिका दत्त व्यास विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर रामेंद्र जी सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर पांच पूछा गया है, प्रेम संपत्ति लता किसकी रचना है? बताइएगा। प्रेम संपत्ति लता ये किसकी रचना मानी जाती है? ये बद्री नारायण चौधरी या फिर प्रताप नारायण मिश्र या फिर जगमोहन सिंह या फिर अंबिका दत्त व्यास। क्वेश्चन नंबर पांच है और पांच का सही आंसर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि प्रेम और संपत्ति, प्रेम और संपत्ति की लताएं पूरे जग में फैली हैं। प्रेम और संपत्ति की लताएं पूरे जग में फैली हैं, जग से जगमोहन से है। प्रेम संपत्ति लता इनकी एक रचना मानी जाती है। तो विकल्प नंबर आपका क्या होगा सही आंसर? सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छह पूछा गया है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि अंबिका दत्त व्यास द्वारा रचित कृति कौन सी है, बताइएगा। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप में सर्च करना है Exampar यूट्यूब चैनल, तो वहां से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा सभी लोग। और अंबिका दत्त व्यास द्वारा रचित कृति बताना है कौन कौन सी मानी जाती है। तो छह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? बी यहाँ पर सही आंसर होगा। सु कवि सतसई, हो हो होरी और पाबस पचासा। ए बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सात आपसे पूछा गया है कि बाल बाबू बाल मुकुंद गुप्त की साहित्यिक प्रसिद्धि का मूलाधार बताना है। कौन सी रचना इनकी जो है साहित्यिक प्रसिद्धि का मूलाधार रही है? बंगवासी या फिर भारत मित्र या फिर जोगीड़ों का संग्रह या फिर शिव शंभू का चिट्ठा। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सात है और साथ में आप सभी का सही आंसर है कि बाबू बाल मुकुंद गुप्त की जो साहित्यिक प्रसिद्धि का मूलाधार ग्रंथ माना जाता है वह माना जाता है शिव शंभू का चिट्ठा। विकल्प नंबर आपका डी जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। ये रचना पूछी जाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है बाल मुकुंद गुप्त जी की। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, आठवां क्वेश्चन है, भारत बारह मासा किसकी रचना है बताइए।
भारत बारह मासा ये प्रेमघन की रचना है, भारतेंदु की रचना है, राधा कृष्ण दास की रचना है या जगमोहन सिंह की रचना है। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आठ है और आठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि भारत में बारह मासा जो है राधा कृष्ण के गुण गाए जाते हैं। कहाँ पर? भारत में। तो भारत बारह मासा ये किसकी रचना होगी? राधा कृष्ण दास की। राधा कृष्ण के गुण गाए जाते हैं तो राधा कृष्ण दास आपका यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपसे अगला क्या पूछा गया है, नौवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, इनमें से कौन सी प्रवृत्ति भारतेंदु युग की प्रवृत्ति नहीं है? वह प्रवृत्ति आपके लिए नौ में चयन करना, भक्ति भावना या प्रकृति चित्रण, इतिवृत्तात्मकता या फिर श्रृंगारिकता। बताइए राजीव जी, संगीता जी, क्या होगा सही आंसर? महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि इतिवृत्तात्मकता जो है ये भारतेंदु युग की प्रवृत्ति नहीं मानी जाती है। विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी यहाँ पर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। किस युग की ये प्रवृत्ति है अगर आपके लिए पता है कमेंट में जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर दस पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हिंदी में हिंदी प्रचार में इनमें से किस संस्था का योगदान सर्वाधिक रहा है? वह संस्था आपके लिए चयन करना है, कौन सी वह संस्था है? आर्य समाज है, राधा कृष्ण मिशन है या फिर प्रार्थना समाज या फिर ब्रह्म समाज। दस का सही आंसर चयन कीजिएगा सभी लोग। द्विवेदी युग, लवली जी बिल्कुल सही आप बताया है। मंजू जी, द्विवेदी युग की जो है ये प्रवृत्ति है इतिवृत्तात्मकता। और हिंदी प्रचार में इनमें से किस संस्था का सर्वाधिक योगदान रहा है? तो वह संस्था है आर्य समाज। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है ग्यारहवां क्वेश्चन है, रानी केतकी की कहानी कहानी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? बताइए। रानी केतकी की कहानी ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी, प्रेमचंद्र, इंसा अल्लाह खां या फिर यशपाल। ग्यारहवां क्वेश्चन पूछा गया, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। गणेश कुमार जी और हाँ मंजू जी लाइव क्लास चल रही है, मैराथन क्लास है आज अपनी। और रानी केतकी कहानी ये कहानी मानी जाती है किसकी? इंसा अल्लाह खां की। रानी केतकी कहानी जो है इंसान ने ही नहीं अल्लाह ने भी सुनी है। तो इंसान इंसान से क्या हो जाएगा? इंसा अल्लाह खां। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर बताया है। भारतेंदु युग की सही समय सीमा आपके लिए इनमें से क्या है ये बताना है, चयन कीजिएगा। बारहवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया, सभी लोग बताइएगा क्या होगा सही आंसर। भारतेंदु युग और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है भारतेंदु युग की जो सही समय सीमा मानी जाती है वह विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी आपका यहाँ पर जो है सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर लगा दें तो विकल्प नंबर दो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तेरह पूछा गया है, निस्सहाय हिंदू किस प्रकार का उपन्यास है? ये आपके लिए चयन करना है। रोमानी है, सामाजिक है, जासूसी है या फिर धार्मिक है। तेरह का सही आंसर चयन कीजिएगा, क्या होगा सही आंसर? धर्मराज यादव जी बताइए, निस्सहाय हिंदू जो है ये किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, ये सामाजिक उपन्यास माना जाता है। विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। किस प्रकार का उपन्यास है? सामाजिक उपन्यास माना जाता है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर चौदह पूछा गया, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन भार जो है कब से संभाला था और कब से संभाला था और कब तक संभाला था, ये भी आपके लिए जो है बताना है। बताइए, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है शिल्पा जी, रतिपाल जी। चौदहवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और चौदह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि इन्होंने महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का सम, जो संपादन का जो भार संभाला था वह उन्नीस सौ तीन से जो है उन्नीस सौ बीस तक संभाला था। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो सी है वह सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पंद्रह पूछा गया, ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? ब्रह्म समाज बताना उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ अट्ठाईस सॉरी अट्ठाईस सौ अट्ठाईस अठारह सौ अट्ठाईस में या फिर उन्नीस सौ बीस में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और आप सभी का यहाँ पर पंद्रह में सही आंसर होगा। विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? सी आपका सही आंसर है। अठारह सौ अट्ठाईस में जो है जो ब्रह्म समाज है इसकी स्थापना हुई थी। तो विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पंद्रह हो गया। सोलहवां क्वेश्चन पूछा गया है, भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित था? बताइएगा वह कवि आपके लिए चयन करना है, कौन थे वह कवि, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर बताइए।
भारतेंदु युग के वह कौन से कवि थे जो पुष्टि मार्ग में दीक्षित थे? सोलह का सही आंसर बताना है। तो भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र जो हैं ये पुष्टि मार्ग में दीक्षित थे। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का ओमकार सिंह जी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, सत्रहवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अंबिका दत्त व्यास द्वारा लिखित खड़ी बोली में कौन सा अपूर्ण प्रबंध काव्य की रचना की गई? कौन सी अपूर्ण काव्य जो है अपूर्ण प्रबंध काव्य की रचना की गई अंबिका दत्त व्यास द्वारा? हो हो होरी या फिर नवोड़ा नवोड़ा रत्न या फिर कंसवध या फिर कुब्जा पच्चीसी, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा गया है सत्रह और सत्रह का सही आंसर आ रहा है कंसवध, यानी कि विकल्प नंबर जो सी है वह सही आंसर होगा। ये कंसवध जो है अंबिका दत्त व्यास द्वारा खड़ी बोली में जो है अपूर्ण प्रबंध काव्य की रचना की गई थी। सी वाला विकल्प आपका तन्मय जी बहुत बढ़िया सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा मुकनत जी, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अठारह पूछा गया है, अंबिका दत्त व्यास किस भाषा के अच्छे विद्वान थे? वह भाषा बताना है, संस्कृत के थे, हिंदी, आ और बा दोनों सही या फिर अंग्रेजी, बताइए। टारगेट जॉब टारगेट जी बिल्कुल, क्या होगा सही आंसर? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है अंबिका दत्त व्यास जो थे ये संस्कृत और हिंदी के अच्छे विद्वान थे, तो विकल्प नंबर आपका सी जो है दीपक जी वह यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सभी लोग बता रहे हैं, सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर उन्नीस पूछा गया है, इनमें से कौन भारतेंदु युग का कवि नहीं है? तो बताइएगा, भारतेंदु युग के कवि नहीं है। चयन कीजिएगा हिंदी साहित्य जी बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, राधा कृष्ण दास, प्रताप नारायण मिश्र या फिर श्रीधर पाठक। उन्नीसवां क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि जो भारतेंदु युग के कवि नहीं माने जाते हैं वह कौन नहीं माने जाते हैं? श्रीधर पाठक जी। विकल्प नंबर आपका चार यहाँ पर सही आंसर होगा। बाकी के बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, प्रताप नारायण मिश्र और राधा कृष्ण दास ये भारतेंदु युग के कवि माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बीस पूछा गया है, भारतेंदु जी ने किस शैली में कविताएं लिखी हैं? वह शैली आपको बताना है, हिंदी शैली, ब्रज शैली या फिर उर्दू शैली या फिर उपर्युक्त सभी।
बीस का सही आंसर सभी लोग चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और बीस में आप सभी का सही आंसर है। भारतेंदु जी की बात करें तो इन्होंने सभी शैलियों में जो है कविताएं लिखी हैं, चाहे वह हिंदी शैली, उर्दू शैली, ब्रज शैली, सभी आपका यहाँ पर जो है सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने डी जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। प्रेम तरंगे के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए? राधा कृष्ण दास हैं या फिर भारतेंदु हैं, प्रेमघन है या फिर श्रीनिवास दास हैं। इक्कीस का सही आंसर चयन करना है। इक्कीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर बताइए। तो प्रेम तरंगे के रचनाकार बताने। एक बार जो है सभी लोग वीडियो को लाइक कर लेंगे और शेयर कर देंगे। शेयर करने से जो है सभी लोग जुड़ जाएंगे और सभी लोग आ जाएंगे इस क्लास में। प्रेम तरंगे के रचनाकार माने जाते हैं भारतेंदु जी। कौन माने जाते हैं? भारतेंदु जी माने जाते हैं। बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रेमघन द्वारा संपादित पत्रिका नांगरी नीरद का रूप था, ये आपके लिए बताने किस प्रकार की पत्रिका थी अनिल जी? साप्ताहिक, पाक्षिक, मासिक या फिर वार्षिक। तो आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो यहाँ पर पूछा गया है बाईस और बाईस का सही आंसर आ रहा है। ये साप्ताहिक पत्रिका थी। साप्ताहिक आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। साप्ताहिक आपका सही आंसर है। प्रेमघन द्वारा संपादित है ये। नांगरी नीरद इसका रूप पूछा है तो ये साप्ताहिक मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पाक्षिक जानते हो आप लोग? पाक्षिक किसको बोलते हैं? तो ये पाक्षिक बताइए किसको बोलते हैं? यानी कि पाक्षिक यानी कि ये जो एक महीना रहता है तीस दिन का, इसमें दो पक्ष होते हैं पंद्रह पंद्रह दिन की, तो उसको जो है एक पक्ष दो पक्ष इस प्रकार जो है इसको पंद्रह दिन को एक पक्ष बोलते हैं, फिर दूसरे जो पंद्रह दिन होते हैं दूसरा पक्ष हो जाता है शुरू। कौन सी कृति भारतेंदु की नहीं है वह आपके लिए यहाँ पर तेईस में बताना है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। तेईस में आपके लिए चयन करना है। भारत हरण है, भारत दुर्दशा है, अंधेर नगरी है, वैदिक की हिंसा हिंसा न भवती है। हाँ, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि विकल्प नंबर यहाँ पर देखिए भारत दुर्दशा है, अंधेर नगरी है, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती, ये तीनों रचनाएं मानी जाती हैं, लेकिन जो भारत हरण है ये रचना नहीं मानी जाती है भारतेंदु जी की। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। भारत हरण किसकी रचना मानी जाती है बताइए कमेंट में। प्रेमघन द्वारा संपादित आनंद कादम्बनी का रूप था, इसका रूप आपसे पूछा गया है, ये बताइए साप्ताहिक, पाक्षिक, त्रैमासिक या फिर मासिक।
चौबीसवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और सही आंसर आप सभी का यहाँ पर क्या होगा? सोनी जी टेलीग्राम ग्रुप से अभी बता देंगे कि किस प्रकार आपके लिए जुड़ना है। क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस है और चौबीस का विकल्प नंबर जो डी है वह सही आंसर होगा, ये मासिक होगा सही आंसर, मासिक आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। और भारत हरण देवकी नंदन खत्री जी की ये जो है रचना मानी जाती है। मेघदूत ये आपसे पूछा गया है, मेघदूत का खड़ी बोली में अनुवाद किसने किया है? पच्चीस का सही आंसर चयन कीजिएगा, मिश्र बंधु ने, भारतेंदु ने, कालिदास ने या फिर राजा लक्ष्मण सिंह ने। पच्चीसवां क्वेश्चन पूछा गया है और आराधना जी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। मेघदूत का खड़ी बोली में जो अनुवाद किया है वह क्या है कि इन्होंने राजा लक्ष्मण सिंह ने। विकल्प नंबर आपका क्या होगा सही आंसर? डी यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर चार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया छब्बीस, मिश्र बंधु विनोद कितने भागों में है बताइएगा। बताइए मिश्र बंधु विनोद कितने भागों में है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर छब्बीस में विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। मिश्र बंधु विनोद चार भागों में है। कितने भागों में है? चार भागों में है। विकल्प नंबर आपका सी जो है वह सही आंसर। इसके तीन भाग एक साथ प्रकाशित हुए थे और चौथा भाग जो है अलग प्रकाशित हुआ था। तो मिश्र बंधु विनोद मिश्र बंधुओं की कृति है। मिश्र बंधु जो है तीन भाई थे। शकुंतला नाटक के रचयिता इनमें से कौन है? क्वेश्चन नंबर आपका सत्ताईस पूछा गया। भारतेंदु हैं, राजा लक्ष्मण सिंह हैं, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं या बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन हैं? बताइए। डीबी गैमर जी, निशा जी, क्या होगा सही आंसर? सभी लोग चयन करते जाइएगा और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है शकुंतला नाटक, इसके रचयिता माने जाते हैं कौन? राजा लक्ष्मण सिंह। विकल्प नंबर आपका जो बी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है रेल का विकट खेल, अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, ये नाटक किसका है बताइए। रेल का विकट खेल ये नाटक किसका माना जाता है? अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, राजा लक्ष्मण सिंह या फिर प्रेमघन या फिर बालकृष्ण भट्ट या फिर अंबिका दत्त व्यास।
और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अट्ठाईस में सभी लोग चयन कर रहे हैं। रेल का विकट खेल ये बालकृष्ण भट्ट जी का जो है नाटक माना जाता है। सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने विकल्प नंबर तीन चयन किया है, सभी का सही आंसर है। इनमें से आपको बताना है कि असत्य कथन कौन सा है, असत्य कथन चयन करना है। हिंदी प्रदीप इलाहाबाद से प्रकाशित होता था या फिर ब्रह्मांड कानपुर से प्रकाशित होता था, भारत मित्र दिल्ली से निकलता था या फिर सदाचार मार्तंड जयपुर से निकलता था। क्वेश्चन नंबर उनतीस में असत्य कथन चयन करना है। सलवनी द्विवेदी जी, क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और सताक्षी जी विकल्प नंबर आपका यहाँ पर उनतीस का सी सही आंसर है। भारत मित्र दिल्ली से निकलता था, ये आपका कैसा है, असत्य कथन माना जाता है। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा देखिएगा सिक्कों का उदय और अस्त किसकी रचना है, ये रचना आपके लिए चयन करना है। तीस में राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद, राजा लक्ष्मण सिंह, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर हरिऔध। सिक्कों का उदय और अस्त किसकी रचना मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है तीस में विकल्प नंबर एक यानी कि राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भारतेंदु जी के संपादकत्व में इनमें से कौन सा पत्रिका, कौन सी पत्रिका जो है निकली थी, बताइएगा। इकतीस में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? हंस, सुधा, हरिश्चंद्र चंद्रिका या फिर मित्र विलास। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया इकतीस और इकतीस में आप सभी का सही आंसर है। भारतेंदु जी के संपादकत्व में बताना है वह पत्रिका निकली थी, कौन सी निकली थी, तो विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर है हरिश्चंद्र चंद्रिका। विकल्प नंबर तीन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बत्तीस पूछा गया है, आधुनिक काल के लिए इनमें से कौन सा नाम सही नहीं है, बताइएगा। आधुनिक काल के लिए कौन सा नाम नहीं दिया गया है? वर्तमान काल, गद्य काल, सामयिक काल या फिर आधुनिक काल, बताइए। सभी लोग चयन करते जाइएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। रमा शर्मा जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा आधुनिक काल के लिए कौन सा नाम नहीं दिया गया है? तो देखिएगा सामयिक काल जो है ये नाम नहीं दिया गया, बाकी वर्तमान काल, गद्य काल, आधुनिक काल ये नाम दिए गए हैं। तो विकल्प नंबर तीन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तैंतीस पूछा गया है, भारतेंदु जी के किस नाटक में स्वच्छंदतावादी तत्वों को अपनाया गया है? वह नाटक आपके लिए बताना है। नील देवी है, भारत दुर्दशा है, प्रेम जोगनी है या फिर सत्य हरिश्चंद्र है? बताइए। भारतेंदु जी के किस नाटक में स्वच्छंदतावादी तत्वों को अपनाया गया है? तो स्वच्छंदतावादी तत्वों को अपनाया गया है किसमें? विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर होगा नील देवी में। नील देवी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक यहाँ पर होगा सही आंसर ओमकार सिंह जी जयन जी, विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपसे पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये रहा। शिक्षा के प्रसार के लिए भारतेंदु ने एक स्कूल खोला था जो अब उन्नति करते करते हरिश्चंद्र डिग्री कॉलेज हो गया। इस स्कूल का आरंभिक नाम क्या था? Harishchandra school, Chaukhamba school, Saraswati school या फिर हिंदी विद्यालय? बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर चौंतीस में सभी लोग बता रहे हैं इसका प्रारंभिक नाम था चौखंबा स्कूल। चौखंबा स्कूल इसका प्रारंभिक नाम था। अब ये उन्नति करते करते हरिश्चंद्र डिग्री कॉलेज हो गया है। तो ये किसने खोला था? ये भारतेंदु जी ने इस स्कूल को खोला था। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर एक सौ पैंतीस पूछा गया, प्रेमघन की कविता में अभिव्यक्ति हुई है, किसकी अभिव्यक्ति हुई है? ये चयन करना है आपके लिए। श्रृंगारिकता, जातीयता, सामाजिक दस, समाज दशा या देश प्रेम या फिर उपर्युक्त सभी। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। पैंतीसवां क्वेश्चन है, पैंतीस में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर आपका डी जो है वह सही आंसर है, यानी कि उपर्युक्त सभी आपका यहाँ पर राजू जी बिल्कुल सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। इन मुसलमान हरिजनन पे कोटिन हिंदू बारिये ये पंक्ति भारतेंदु की किस रचना में है? बताइए क्या होगा सही आंसर। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है अरविंद कुमार जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? छत्तीसवां क्वेश्चन है और छत्तीस में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर क्या है छत्तीस का सही आंसर। तो बहुत बढ़िया, सभी लोगों का सही आंसर है यहाँ पर क्या है सही आंसर? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो डी है उत्तरार्ध भक्तमाल, वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। उत्तरार्ध भक्तमाल आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर जो डी है वह सही आंसर चयन किया है। प्रताप नारायण मिश्र का जन्म कहाँ हुआ था बताइएगा। प्रताप नारायण मिश्र का जन्म आपके लिए चयन करना है। क्या होगा सही आंसर? इनका जन्म कहाँ पर हुआ था ये बताना है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? बहुत बढ़िया, सभी लोग यहाँ पर चयन कर रहे हैं कि इनका जन्म हुआ था कहाँ पर? बेजे गांव, जिला उन्नाव। तो विकल्प नंबर आपका क्या है सही आंसर? बी यहाँ पर जो है सही आंसर होगा। बेजे गांव जिला उन्नाव यहाँ पर आप सभी का सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अड़तीस पूछा गया, मन की लहर काव्य ग्रंथ के रचयिता कौन माने जाते हैं बताइए। मन की लहर, मन की लहर ये आपके लिए चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन है, या फिर यहाँ पर प्रताप नारायण मिश्र हैं, या फिर लाला श्रीनिवास दास हैं, या अंबिका दत्त व्यास हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर अड़तीस पूछा गया है। अड़तीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर बताइए। तो मन की लहर का भी क्या होता है, अपन ने याद किया था कि मन की लहर का भी प्रताप होता है, प्रताप। तो प्रताप से क्या हो जाएगा? प्रताप नारायण मिश्र हो जाएंगे। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी जो है वह सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है उनतालीसवां क्वेश्चन है कि प्रताप नारायण मिश्र द्वारा रचित रचनाएं कौन कौन सी हैं? प्रेम पुष्पावली, मन की लहर, लोकोक्ति शक लोकोक्ति शतक और तृप्यंताम, या फिर श्रृंगार विलास, या फिर उपर्युक्त सभी। उनतालीस में चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा अनिल जी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो डी है उपरोक्त सभी, ये वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। उपरोक्त सभी जितनी भी यहाँ पर रचनाएं दी गई हैं ये सभी रचनाएं प्रताप नारायण मिश्र जी की मानी जाती हैं। तदीय समाज से किसका संबंध था? चालीस का सही आंसर चयन करना है। केशव चंद्र सेन का, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर राजा राम मोहन राय। चालीस में चयन कीजिएगा। तदीय समाज से किसका संबंध था? चालीसवां क्वेश्चन है। और हाँ राजन जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सलोनी जी बिल्कुल लाइव क्लास चल रही है आज अपनी। ए तदीय समाज का संबंध था किससे? भारतेंदु हरिश्चंद्र से। विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा।
बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर इकतालीस पूछा गया है, निम्नलिखित में से भारतेंदु की रचना कौन सी है? वह रचना आपके लिए बताना जो भारतेंदु जी की है, श्रृंगार सतसई, श्याम श्यामलता या फिर जीर्ण जनपद या फिर तृप्यंताम। बताइए भारतेंदु की रचना कौन सी है? क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर प्रिया जी सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? क्वेश्चन नंबर इकतालीस में श्रृंगार सतसई, श्रृंगार सतसई आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये रचना मानी जाती है किनकी? भारतेंदु जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, तो आप सभी का यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आपसे यहाँ पर पूछा गया है अगला क्वेश्चन, डीवी गैमर जी जो आप बोल रहे हैं ओल्ड पेपर वो हमारे पास उसके है नहीं है, तो जो है वो हम सॉल्व नहीं करा सकते क्योंकि हमारे पास उसके ओल्ड पेपर नहीं है राजस्थान ग्रेड टू के। और आपके लिए हिंदी साहित्य है, तो हिंदी साहित्य तो जो है ये भी अपन पढ़ रहे हैं, तो ये इसी में से आपका जो हिंदी साहित्य वह पूछा जाएगा। श्रृंगार रस मंडन ग्रंथ के रचयिता बताना है कौन माने जाते हैं। बयालीसवां क्वेश्चन है, गोकुलनाथ हैं, विट्ठलनाथ हैं, वल्लभाचार्य हैं या फिर जो हिंदू हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, बयालीसवां क्वेश्चन है। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा बताइएगा, सही आंसर क्या है चयन कीजिएगा। और सभी लोग विट्ठलनाथ बता रहे हैं। श्रृंगार रस मंडन ग्रंथ के लेखक कौन माने जाते हैं? विट्ठलनाथ माने जाते हैं। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है विट्ठलनाथ, उनका यहाँ पर सही आंसर है। ललिता नाटक के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर तैतालीस में बताना रामनरेश त्रिपाठी है या फिर हरिऔध है या हरिकृष्ण प्रेमी है या अंबिका दत्त व्यास है। तैतालीस में चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। ललिता नाटक बताइए किसने पढ़ा है ललिता नाटक? सीमा देवी जी किसी ने पढ़ा है? तो चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये नाटक माना जाता है राम नरेश त्रिपाठी का। किनका? राम नरेश त्रिपाठी का। तो बिल्कुल सही आंसर है। ललिता जो है राम नरेश का त्रिपाठ करती हैं, त्रिपाठ तीन बार पाठ करती हैं रामचंद्र जी का। कौन है? ललिता। तो त्रिपाठ से त्रिपाठी हो जाएंगे। कौन? ललिता, ये इनका नाटक माना जाता है। विकल्प नंबर आपका अगला यहाँ पर एक होगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर चवालीस है, कौन सी पुस्तक ब्रजभाषा गद्य में लिखी गई है? चवालीस में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर?
बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर आ गए यहाँ पर आ रहा है कि कौन सी पुस्तक ब्रज भाषा में लिखी गई है, तो अष्टयाम आपका सही आंसर ये ब्रज भाषा की पुस्तक मानी जाती है। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। तो बिल्कुल सही आंसर है नेहा जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, यहाँ पर आपसे पूछा गया है पैंतालीसवां क्वेश्चन, बिहारी बिहार किसकी काव्य कृति है? बताइएगा। बिहारी बिहार किसकी काव्य कृति है, ये चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर है अंबिका दत्त व्यास, भारतेंदु या हरिकृष्ण प्रेमी या फिर अंबिका दत्त व्यास। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर क्या है, पैंतालीस में सही आंसर है बिहारी बिहार अंबिका दत्त व्यास की या फिर किन की रचना है, तो अंबिका दत्त व्यास होगा सही आंसर। और यहाँ पर आपके दो विकल्प जो हैं सेम हो गए हैं, तो इस विकल्प को अपन यहाँ पर काट देते हैं। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर लगा देते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छियालीस पूछा गया है, ऋतु संहार और मेघदूत का ब्रज भाषा काव्य में किसने अनुवाद किया है? छियालीस में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है। तो क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है छियालीस और छियालीस में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर डी जो है वह सही आंसर है। ऋतु संहार और मेघदूत का ब्रजभाषा काव्य में अनुवाद किया था किन्होंने, तो ये अनुवाद किया था जगमोहन सिंह ने। विकल्प नंबर डी जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चालीस आपसे पूछा गया है, रसिक समाज कहाँ की साहित्यिक संस्था थी? ये साहित्यिक संस्था थी रसिक समाज, वृंदावन की, मथुरा की, कानपुर या फिर बनारस। सैतालीस में चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? मंजू देवी जी चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और रसिक समाज कहाँ की साहित्यिक संस्था थी? विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा यहाँ पर सी यानी कि कानपुर की। कहाँ पर? कानपुर की ये साहित्यिक संस्था थी रसिक समाज, सी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, हाँ आराधना सिंह जी बहुत बढ़िया। भाषा योग वशिष्ठ, भाषा योग वशिष्ठ के रचयिता का नाम क्या था बताइए? गंग थे, गोकुलनाथ थे, नाभादास थे या फिर राम प्रसाद निरंजनी थे?
क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आपका यहाँ पर अड़तालीसवां क्वेश्चन पूछा गया है और अड़तालीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है डी, यानी कि राम प्रसाद निरंजनी जो थे ये भाषा युग विशिष्ट के वशिष्ठ के रचयिता माने जाते हैं। डी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर उनचास आपसे पूछा गया है, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न ये निबंध माना जाता है, इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? उनचास में आपके लिए चयन करना है, बताइए। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनचास है। पुष्पा जी क्या होगा सही आंसर? प्रियंका जी, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न निबंध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है उनचास में विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? तो बिल्कुल सही सभी लोग बता रहे हैं विकल्प नंबर यहाँ पर एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न, इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? और विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा भारतेंदु। भारतेंदु आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी साहित्य की पीठिका के रचनाकार कौन माने जाते हैं? बताइए। हिंदी साहित्य की पीठिका इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? डॉक्टर राजबली पांडे हैं या शिवदान सिंह चौहान है, रामविलास शर्मा है या फिर नामवर सिंह हैं। पचासवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पचास में आपके लिए सही आंसर चयन करना है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि राजबली पांडे, डॉक्टर राजबली पांडे इसके रचनाकार माने जाते हैं हिंदी साहित्य की पीठिका। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने यहाँ पर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, गोविंद गिल्ला भाई द्वारा रचित कृति कौन सी मानी जाती है? वह कृति आपके लिए बताना है, कुब्जा पच्चीसी है, नीति गोविंद है, श्रृंगार सरोजनी है या फिर उपर्युक्त सभी है। चयन कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और इक्यावन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। लाइक अवश्य कर लेंगे, बहुत सारे लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को, जल्दी से लाइक कर लें। और गोविंद गिल्ला भाई श्रृंगार सरोजनी इनकी कृति मानी जाती है। उपर्युक्त सभी कृतियां जो हैं आपका यहाँ पर सही आंसर होगा डी वाला विकल्प सही आंसर लगा दें। विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बावन पूछा गया है, जपो निरंतर एक जमान हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, ये पंक्ति किसकी मानी जाती है? बताइए पीयू जी, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, किनकी ये पंक्ति मानी जाती है?
जपो निरंतर एक जमान हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, ये पंक्ति मानी जाती है भारतेंदु, प्रताप नारायण मिश्र, श्रीधर पाठक या फिर मैथिली शरण गुप्त। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा ये पंक्ति का प्रताप है। जपो निरंतर एक जवान हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, इस पंक्ति का क्या है? प्रताप है। प्रताप से प्रताप नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है तिरपनवा, जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश, ये पंक्ति किसकी मानी जाती है? तिरपन में आपके लिए चयन करना है, बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। डीवी गैमर जी, प्रेमघन, भारतेंदु, राधा कृष्ण दास या फिर प्रताप नारायण मिश्र। जपो निरंतर एक जवान हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, और विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा, यानी कि ये प्रताप नारायण मिश्र जी की ये पंक्ति मानी जाती है। जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश, ये भी जो है इन्हीं की पंक्ति मानी जाती है प्रताप नारायण मिश्र जी की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर आपसे चौवन पूछा गया है, शीतला प्रसाद त्रिपाठी द्वारा रचित जानकी मंगल नाटक की भाषा क्या थी? भाषा आपके लिए बताना है मनोज गुप्ता जी, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। ब्रजभाषा थी, संस्कृत थी, परिमार्जित खड़ी बोली या फिर अपभ्रंश। चौवन में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, चौवनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि परिमार्जित खड़ी बोली। विकल्प नंबर सी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। शीतला प्रसाद त्रिपाठी द्वारा रचित जानकी मंगल अठारह सौ अड़सठ का ये नाटक माना जाता है, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौन करे जो नहीं कसकत सुनी विपत्ति बाल विद्वन की, ये पंक्ति आपके लिए चयन करना है पचपन में। किन की पंक्ति मानी जाती है? तनु जी, लवली जी और सभी लोग सही आंसर चयन करेंगे, क्या होगा सही आंसर? निया जी, बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, बालमुकुंद गुप्त या जगन्नाथ दास रत्नाकर। कौन करे जो नहीं कसकत सुनी विपत्ति बाल विद्वन की, ये भी प्रताप नारायण मिश्र जी की पंक्ति मानी जाती है। यहाँ पर भी विकल्प नंबर दो सही आंसर होगा। भारतेंदु कृत विद्या सुंदर नाटक किसका रूपांतरण है? किसका रूपांतरण है ये आपके लिए बताना है। चौर पंचासी का, प्रबोध चंद्रोदय, मुद्रा राक्षस या फिर कोई नहीं। छप्पनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, छप्पन में आपके लिए सही आंसर चयन करना है। विद्या सुंदर नाटक किसका रूपांतरण था? तो आप सभी का सही आंसर है चौर पंचासी का। किसका? चौर पंचासी का। विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। पैधन विदेश चली जाते है अति ख्वारी, ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर संतावन है। राधा कृष्ण दास, प्रताप नारायण मिश्र, अंबिका दत्त व्यास या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र। संतावन का सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, बताइए। पैधन विदेश चली जाते अति ख्वारी, ये पंक्ति मानी जाती है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की। किनकी? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो डी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर विकल्प नंबर चार बताया है। मुकनत जी, आस्था जी, राजीव जी, प्रिया जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भारतेंदु कृत प्रहसन है। प्रहसन आपके लिए बताना है, भारत जननी है, गीति रूपक है, नाटिका है या फिर दुर्लभ बंधु है। बताइए क्या होगा सही आंसर। भारतेंदु कृत प्रहसन है तो प्रहसन पूछा गया है, दुर्लभ बंधु सही आंसर होगा। विकल्प नंबर डी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या? विकल्प नंबर चार। अगला क्वेश्चन उनहत्तरवा क्वेश्चन उनसठवा क्वेश्चन है, भारतेंदु युग का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है। ये कथन किन का है? डॉक्टर नगेंद्र, रामविलास शर्मा या फिर नामवर सिंह या हजारी प्रसाद द्विवेदी। भारतेंदु युग का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है, ये कथन किनका माना जाता है? तो ये कथन माना जाता है किनका? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है रामविलास शर्मा, उनका ये कथन माना जाता है। विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सुभाष चंद्र जी बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर लगा देते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला पूछा गया है साठवां क्वेश्चन है, यह ब्यारी तबे बदलेगी कछु पपीहा जब पूछे है पीयू कहाँ, यह पंक्ति किस कवि की मानी जाती है? बताइए। क्वेश्चन नंबर साठ में भी आपको सही आंसर चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? यह ब्यारी तबे बदले बदलेगी कछु जब पपीहा पूछे पीयू कहाँ, ये पंक्ति मानी जाती है किस कवि की? तो ये आपका सही आंसर होगा साठ में। ये पंक्ति भी किन की मानी जाती है? प्रताप नारायण मिश्र। देखिए पंक्तियां कथनों से भी संबंधित आपके क्वेश्चन इस क्लास में पूछे जा रहे हैं, क्योंकि आपके लिए पहले ही बता दिया था कि पंक्ति और कथन से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके आएंगे। क्वेश्चन नंबर इकसठ पूछा गया है, हिंदी भाषा का विकास के संपादक कौन थे? क्वेश्चन नंबर इकसठ है और इकसठ में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? हिंदी भाषा का विकास, इसके संपादक आपको चयन करना है। नंद दुलारे वाजपेयी थे, या फिर श्याम सुंदर दास थे, अज्ञेय थे या धीरेन्द्र वर्मा थे। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर इकसठ में जो सही आंसर होगा वह होगा आपका सही आंसर यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? तो यहाँ पर श्याम सुंदर दास, बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि श्याम सुंदर दास थे, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बासठ पूछा गया है, समस्या पूर्ति सर्वस्व नामक ग्रंथ के लेखक कौन हैं बताइएगा, किसका ये ग्रंथ माना जाता है, चयन कीजिएगा। और आप सभी का सही आंसर है भारतेंदु, अंबिका दत्त व्यास, प्रताप नारायण मिश्र या नाथुराम शर्मा शंकर। तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है बासठ में अंबिका दत्त व्यास, विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अंबिका दत्त व्यास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तिरसठ पूछा गया है, आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ था बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पच्चीस में। ये क्वेश्चन अपन कई बार पढ़ चुके हैं। राजीव जी, निशा जी, अनीता जी, सभी लोग चयन करिएगा। छवि शंकर जी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं इनका हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस, जिन्होंने विकल्प नंबर एक चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, जो एक है वह सही आंसर होगा। गंगा लहरी के रचयिता कौन माने जाते हैं? चौसठ में आपके लिए चयन करना है, पद्माकर है या फिर भारतेंदु है, प्रेमघन है या फिर प्रताप नारायण मिश्र है। बताइए गंगा लहरी किसकी रचना मानी जाती है? चौसठवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर गलत हो गया है ए, आपका यहाँ पर डी वाला ही विकल्प जो है सही आंसर होगा। हिंदी भाषा का विकास धीरेन्द्र वर्मा, विकल्प नंबर डी ही होगा आपका यहाँ पर सही आंसर। हिंदी भाषा का विकास के संपादक धीरेन्द्र वर्मा ही आपका सही आंसर है। और यहाँ पर गंगा लहरी तो सभी के लिए पता है, पद्माकर की रचना है, विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे पैंसठ पूछा गया है कि तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, ये पंक्ति किस कवि की मानी जाती है? पैंसठ में चयन करना है भारतेंदु जी की, जयशंकर प्रसाद, प्रताप नारायण मिश्र या फिर यहाँ पर जगन्नाथ दास रत्नाकर। बताइए तनु जी, लवली जी, धनंजय जी, तो बिल्कुल सही आंसर होगा पैंसठ में तरिना तरनी तनुजा तट तमाल तरुबर बहुछाए।
और ये पंक्ति मानी जाती है भारतेंदु जी की। किनकी? भारतेंदु। आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक। गो संकट नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? बालकृष्ण भट्ट हैं, भारतेंदु हैं, प्रेमघन हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं। तो छियासठ में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? गो संकट नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और शबनम जी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। आ, क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर डी यानी कि प्रताप नारायण मिश्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला क्या पूछा गया है देखिएगा, यहाँ पर सड़सठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। ये रहा क्वेश्चन नंबर सड़सठ। चंद छंद वर्णन की महिमा की रचयिता कौन मानी जाती है? बताइएगा क्या होगा सही आंसर। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? चंद छंद वर्णन की महिमा, चंदवरदाई है, गंग कवि है, लाल कवि है, सुरति मिश्र है। तो इसका आंसर जिज्ञासा विकल्प नंबर बी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या सही आंसर? गंग कवि इसके जो है रचयिता माने जाते हैं, चंद छंद वर्णन की महिमा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अड़सठ पूछा गया, शिक्षा दान व्यंग्यपूर्ण नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? बताइए। शिक्षा दान ये व्यंग्यपूर्ण नाटक माना जाता है और इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? रोहिणी मिश्रा जी, साधना जी और शिव्या पाठक जी। तो आप सभी का सही आंसर है शिक्षा दान ये क्या है? व्यंग्यपूर्ण नाटक है। और शिक्षा का दान अगर आपको करना है तो प्रेम से करना है, शिक्षा का दान प्रेम से करना है, प्रेम से प्रेम घन और शिक्षा दान इनका एक व्यंग्यपूर्ण नाटक माना जाता है। किनका? प्रेम घन जी का। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला क्या पूछा गया, उनहत्तरवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्न में से असंगत आपके लिए चयन करना है। असंगत कौन सा है? कर्पूर मंजरी, दुर्लभ बंधु, भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, श्री चंद्रावली, विशस्य विस्मौषधम, सती प्रताप, प्रेम जोगनी। हाँ, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उनहत्तरवां क्वेश्चन है और उनहत्तर में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि असंगत पूछा है तो बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा।
तो बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सत्तर आपसे पूछा गया है, भारतेंदु युगीन प्रवृत्ति नहीं है, कौन सी नहीं है? राष्ट्रीयता और देश प्रेम, सामाजिक चेतना, भक्ति परक काव्य की प्रधानता या हास्य व्यंग्य। बताइए। सत्तरवा क्वेश्चन है, सत्तर में आपके लिए चयन करना है और एक बार लाइक अवश्य कर लेंगे जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक बार और वीडियो को लाइक कर लें। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है भक्ति परक काव्य की प्रधानता। भारतेंदु युगीन काव्य प्रवृत्ति नहीं मानी जाती है। सी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। श्रीनिवास दास कृत नाटक आपके लिए बताना है कौन सा माना जाता है? रणधीर प्रेम मोहिनी या फिर तप्ता संवरण, संयुक्ता स्वयंवर या फिर उपर्युक्त सभी। बताइए। श्रीनिवास दास कृत नाटक है, कौन सा नाटक माना जाता है? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और इकहत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर जो यहाँ पर इकहत्तर में दिया गया है डी, उपर्युक्त सभी, उपर्युक्त सभी नाटक श्रीनिवास दास जी के माने जाते हैं। भारतेंदु कृत प्रेम सरोवर है, प्रेम सरोवर क्या है? कविता है, हास्य व्यंग्य है, मौलिक नाटक है या फिर अनुदित नाटक है? बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है हिंदी साहित्य जी, पीहू जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा धनंजय जी। क्वेश्चन नंबर बहत्तर में भारतेंदु कृत प्रेम सरोवर क्या माना जाता है? और विकल्प नंबर एक यहाँ पर चयन किया है बहुत सारे लोगों ने कि ये कविता है। क्या है? कविता है। तो विकल्प नंबर ए जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। नई रोशनी का विष नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? बताइए। राधा कृष्ण दास हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, या फिर यहाँ पर अंबिका दत्त व्यास हैं, या श्रीनिवास दास हैं। नई रोशनी का विष नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिहत्तर है और तिहत्तर में आप सभी का सही आंसर है कि विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर लगा दीजिएगा। बी यानी कि नई रोशनी का विष, ये बालकृष्ण भट्ट इसके रचनाकार माने जाते हैं। विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा राजू जी, क्वेश्चन नंबर आपसे चौहत्तर पूछा गया है, भारतेंदु जी ने विजयिनी विजय पताका की रचना की थी।
कवि वचन सुधा के सफल प्रकाशन पर, भारतेंदु मंडल के गठन पर, अंग्रेजों की मिस्र पर विजय की खुशी में या तदीय समाज की स्थापना पर। चौहत्तरवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आप सभी का क्या होगा सही आंसर। लवली जी बहुत बढ़िया ट्रिक बताई है। और भारतेंदु जी ने विजयनी विजय पताका की रचना की थी अंग्रेजों की मिस्र पर विजय की खुशी में, तो विकल्प नंबर सी जो है वह आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन आप सभी का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया पचहत्तरवां क्वेश्चन है, भारत आरत भारत आरत नाटक की रचयिता कौन माने जाते हैं? भारत आरत खड़ग बहादुर मल्ल हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, या फिर गोपाल राम गहमरी हैं, किशोरी लाल गोस्वामी हैं। पचहत्तर का सही आंसर चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं और सभी लोग यहाँ पर बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि भारत आरत इसके रचयिता तो कौन माने जाते हैं, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी यानी कि बालकृष्ण भट्ट। बालकृष्ण भट्ट आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने जिन्होंने भी चयन किया है बी, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। निम्न में से तप्ता संवरण के रचयिता कौन माने जाते हैं, बताइए, चयन कीजिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, छिहत्तरवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, और आप सभी का सही आंसर है, बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर श्रीनिवास दास बताया है। क्या बताया है? श्रीनिवास दास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। निवास जो है तपता है, निवास से तप निवास से श्रीनिवास दास और तपता से क्या हो जाएगा? तपता संवरण। तो निवास जो है अपना निवास तपता है तो तपता से तपता संवरण और निवास तपता है तो श्रीनिवास दास जो है इसके लेखक हो जाएंगे। इस प्रकार याद कर सकते हैं। छिहत्तरवां क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा क्या पूछा गया। देखिए सतहत्तरवां क्वेश्चन है, खड़ी बोली का जो है यहाँ पर दिया गया है अपना क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, क्या पूछा गया देखिएगा एक मिनट, ये रहा क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सतहत्तर, खड़ी बोली का आंदोलन किसकी रचना है, बताइए। खड़ी बोली का आंदोलन ये किसकी रचना मानी जाती है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, सतहत्तर।
और सतहत्तर में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक सही आंसर है, यानी कि आप सभी का सही आंसर है अयोध्या प्रसाद खत्री। खड़ी बोली का आंदोलन किसकी रचना है? तो खड़ी बोली का आंदोलन जो है अयोध्या प्रसाद खत्री जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे अठहत्तर पूछा गया, भारतेंदु के कवियों में से हर गंगा कविता किसने लिखी है? बताइए। भारतेंदु ने, बालकृष्ण भट्ट ने, या फिर बद्री नारायण चौधरी ने, या फिर प्रताप नारायण मिश्र ने? बताइए। असाद खान जी क्या होगा सही आंसर? दीपक पवार जी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। और हर गंगा, हर गंगा कविता किसने लिखी है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? हर गंगा, हर गंगा का जो है प्रताप होता है। तो गंगा का क्या होता है? प्रताप होता है। और कोई भी गंगा हो तो हर गंगा का क्या होता है? प्रताप होता है। तो प्रताप से प्रताप नारायण मिश्र, और हर गंगा एक इनकी क्या है? कविता इन्होंने लिखी है। खड़ी बोली को, खड़ी बोली को साधु भाषा किसने कहा है? भारतेंदु ने, रामप्रसाद निरंजनी ने, सदल मिश्र ने, या बाल मुकुंद गुप्त ने? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी में लगे रहिएगा, अभी आप लोगों की जो एग्जाम डेट नहीं आई है तो तो भी आप लोग जो है लगे रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि जब एग्जाम डेट आएगी तभी जो है इस पढ़ना शुरू करेंगे, और फिर इतने में जो है जो एग्जाम डेट होती है वह बिल्कुल नज़दीक ही दे दी जाती है आपके लिए। तो फिर ऐसे में बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम कुछ पढ़ ही नहीं पाए। तो इसीलिए जो है अभी से लगे रहिएगा, आपके बहुत ही जो है जल्दी एग्जाम होने वाले हैं। खड़ी बोली को साधु भाषा किसने कहा है? तो ये कहा है कि इन्होंने, विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर यहाँ पर भारतेंदु ने। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अस्सी पूछा गया, विशस्य विस्मोषधम नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? अस्सी का सही आंसर चयन करना है, बताइए। विशस्य विस्मोषधम महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर अस्सी में भारतेंदु, मोहन राकेश, गोविंद वल्लभ पंत या फिर जयशंकर प्रसाद। तो अस्सी में भारतेंदु आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। राधा राधाचरण गोस्वामी का भारतेंदु पत्र कहाँ से निकलता था बताइए? वृंदावन से या फिर हरिद्वार से, मथुरा से या फिर बनारस से? इक्यासी का सही आंसर चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और इक्यासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा?
लाइक करते जाइएगा सभी लोग और क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, शेयर करते हैं सभी लोग। वृंदावन आपका यहाँ पर सही आंसर है। भारतेंदु पत्र राधा चरण गोस्वामी का ये पत्र था और ये वृंदावन से निकलता था। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। भाषा गणनी की टकसाल किस पत्र को कहा जाता था? वह पत्र आपके लिए बताना है। कवि वचन सुधा है, बंगवासी है, हिंदी प्रदीप है या फिर ब्राह्मण है, बताइए। बयासीवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और बयासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। भाषा गणने की टकसाल किस पत्र को कहा जाता था और वह पत्र कौन सा था? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बंगवासी बी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। बी वास बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तिरासी पूछा गया है। नीति गोविंद के रचयिता का नाम बताइएगा। नीति गोविंद इसके रचयिता कौन माने जाते हैं, चयन कीजिएगा। नीति गोविंद गोविंद गिल्ला भाई, राधाचरण गोस्वामी, भारतेंदु या फिर अंबिका दत्त व्यास। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तिरासी में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, और सभी लोगों का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। नीति विनोद है, सॉरी नीति विनोद के रचयिता पूछा है तो नीति विनोद के गोविंद गिल्ला भाई माने जाते हैं। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया चौरासीवा क्वेश्चन है, भारतेंदु मंडल के अंतिम लेखक सदस्य थे कौन थे बताइए। बालकृष्ण भट्ट थे, बालमुकुंद गुप्त थे, महावीर प्रसाद द्विवेदी थे या फिर हरिऔध थे। तो क्वेश्चन नंबर आपका चौरासी है, चौरासी में आपके लिए चयन करना है भारतेंदु मंडल के अंतिम लेखक सदस्य कौन थे, तो आप सभी का सही आंसर है बाल मुकुंद गुप्त थे। कौन थे? विकल्प नंबर बी आप सभी का लवली जी बिल्कुल सही आंसर है। कौशल जी बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। वृद्ध विलाप किसका नाटक है बताइएगा। वृद्ध विलाप एक किसका नाटक माना जाता है? भारतेंदु का, किशोरीलाल गोस्वामी या फिर प्रेमघन या फिर श्रीनिवास दास। तो चयन करना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा पचासी में कि वृद्ध विलाप ये रचना मानी जाती है किनकी, ये नाटक माना जाता है किनका? प्रेमघन जी का। प्रेमघन आपका सही आंसर है। वृद्ध से भी जो है अपन क्या करते हैं, प्रेम करते हैं, तो प्रेम से प्रेमघन और वृद्ध से वृद्ध विलाप आपका सही आंसर। विकल्प नंबर जो सी है यहाँ पर पचासी में वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला क्या पूछा गया देखिएगा, छियासीवा क्वेश्चन है, भारतेंदु कृत फूलों का गुच्छा में संग्रहित है। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। क्या होगा सही आंसर? अनुदित नाटकों की प्रमुख अंश या फिर अंग्रेज सरकार के कार्यकलापों पर व्यंग्य, खड़ी बोली में रचित उनकी कविताएं या फिर विभिन्न पत्रिकाओं में प्रकाशित उनके लेख। छियासीवा क्वेश्चन है, छियासी में आपके लिए चयन करना है, भारतेंदु कृत फूलों का गुच्छा में संग्रहित है खड़ी बोली में रचित उनकी कविताएं। सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। निम्न में से असंगत बताना है, श्रीनिवास दास परीक्षा गुरु या फिर श्रद्धाराम पिल्लौरी भाग्यवती, बालकृष्ण भट्ट धूर्त रसिकलाल, हरिकृष्ण जौहर, कुसुमलता। बताइए इनमें आपको क्या बताना है? यहाँ पर आपको संगत बताना है, संगत बताना है तो सही बताइएगा, चयन कीजिएगा क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि सतासी में जो आपका सही आंसर होगा वह क्या होगा सही आंसर? तो विकल्प नंबर आप सही आंसर होगा यहाँ पर सी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर, बालकृष्ण भट्ट धूर्त रसिकलाल, ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। धूर्त रसिकलाल के रचयिता कौन है? धूर्त रसिकलाल जो है लज्जाराम मेहता का माना जाता है। तो देखिए क्वेश्चन आपका बिल्कुल गलत है। क्वेश्चन कैसा है यहाँ पर देखिएगा, ये आपसे पूछा है असंगत बताना होगा, असंगत, लेकिन यहाँ पर लिखा है संगत। धूर्त रसिकलाल जो है लज्जाराम मेहता जी का माना जाता है, एक नाटक माना क्या माना जाता है धूर्त रसिकलाल उपन्यास माना जाता है, किनका? लज्जाराम मेहता जी का। तो विकल्प नंबर बी आपको यहाँ पर असंगत चयन करना है, असंगत में सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतेंदु ने किसके सम्मान में श्री राजकुमार सुस्वागत पत्र लिखा था? बताइए क्या होगा सही आंसर। हाँ, सभी लोगों ने यहाँ पर क्या चयन किया, अठासी में बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत सारे लोग वहाँ पर उनका जो है माइंड यहाँ पर चकरा गया कि ये क्वेश्चन तो कैसा है, कुछ अलग सा लग रहा है। बिल्कुल तो यहाँ पर आपका क्या होगा सही आंसर? बिल्कुल डीवी गैमा जी। महारानी विक्टोरिया के पुत्र के भारत आगमन पर भारतेंदु जी ने जो है श्री राजकुमार सुस्वागत पत्र लिखा। आपका विकल्प नंबर एक जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आनंद अरुणोदय किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर आपका नवासी यहाँ पर पूछा गया है। नवासी में आपके लिए चयन करना है, बताइए भारतेंदु, राधा कृष्ण दास, प्रेमघन या फिर जगमोहन सिंह। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। आनंद अरुणोदय, आनंद अरुणोदय किसकी रचना मानी जाती है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, ये रचना मानी जाती है किनकी? प्रेमघन जी की। आनंद अरुणोदय, आनंद से जो है अरुणोदय होता है, आनंद से अरुणोदय। तो विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर है। प्रेमघन की रचना मानी जाती है। बहुत बढ़िया। देवकी नंदन खत्री द्वारा रचित उपन्यास आपके लिए बताना है, चंद्रकांता, वीरेंद्र वीर, चंद्रकांता संतति, नरेंद्र मोहिनी कुसुम कुमारी या फिर उपर्युक्त सभी। बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं कि देवकी नंदन खत्री द्वारा रचित उपन्यास कौन सा माना जाता है। तो आप सभी का सही आंसर है उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त सभी उपन्यास देवकी नंदन खत्री के माने जाते हैं। नए जमाने की मुकरी के लेखक कौन माने जाते हैं? इक्यानवे का सही आंसर बताना है, बताइए। नए जमाने की मुकरी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। रामचंद्र शुक्ल, बालमुकुंद गुप्त, प्रेमघन या फिर भारतेंदु। इक्यानवे का सही आंसर बताना है। और आप सभी लोग बता रहे हैं कि नए जमाने की मुकरी ये माना जाता है किनका, इसके लेखक कौन माने जाते हैं? भारतेंदु जी माने जाते हैं। विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। खड़ी बोली के समर्थकों को हठी या मूर्ख किसने कहा है? सत्यनारायण चौधरी ने, जगन्नाथ दास रत्नाकर ने, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही ने, शाह ललित किशोरी ने। क्वेश्चन नंबर बानवे है। बानवे में आपके लिए सही आंसर चयन करना है। जगन्नाथ दास रत्नाकर जिन्होंने भी चयन किया है, जिन्होंने खड़ी बोली के समर्थकों को हठी और मूर्ख कहा है, तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर आप लोगों ने चयन किया है। बहुत बढ़िया। सभी को यहाँ पर अगला क्वेश्चन का आंसर बताना है कि मनोहर कहानी नामक मनोहर कहानी नामक कहानी संग्रह के रचयिता कौन माने जाते हैं? अंबिका दत्त व्यास हैं, चंडी प्रसाद से हैं, मुंशी नवल किशोर हैं या फिर राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं। और क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि तिरानवे में विकल्प नंबर आपका जो सी है वह सही आंसर होगा, यानी कि मुंशी नवल किशोर, मुंशी नवल किशोर आपका सही आंसर होगा। मनोहर कहानी कहानी संग्रह के रचयिता पूछा था।
हाँ, तो विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है लवली जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा। अगला क्वेश्चन है चौरानवेवा क्वेश्चन है, वे प्राचीन और नवीन का योग इस ढंग से करते थे कि कहीं से जोड़ नहीं जान पड़ता था। भारतेंदु के कवियों के विषय में यह टिप्पणी किसकी है? चौरानवे में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। रामविलास शर्मा, नगेंद्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या हजारी प्रसाद द्विवेदी। नीता कुमारी जी। तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आप सभी का, यहाँ पर चौरानवे में सही आंसर आ रहा है कि इस कथन यह जो टिप्पणी है भारतेंदु के विषय में यह टिप्पणी किसकी मानी जाती है, तो ये इस प्रकार की टिप्पणी कौन लिखते हैं? रामचंद्र शुक्ल। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो नैना जी अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कृष्ण चरित्र संबंधी नाटकों में भारतेंदु जी का निम्न में से कौन सा नाटक है? वह नाटक आपके लिए चयन करना है। प्रेम जोगिनी है, नील देवी है, श्री चंद्रावली है या वैद्य की हिंसा हिंसा न भवती है, बताइए। पंचानबे में चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? चार विकल्प दिए गए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि कृष्ण चरित्र संबंधी नाटकों में जो माना जाता है वह श्री चंद्रावली माना जाता है। तो विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर तीन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छियानवे पूछा गया है, कानपुर के रसिक समाज से किस कवि का संबंध था? भारतेंदु का, अंबिका दत्त व्यास, प्रताप नारायण मिश्र या फिर नवनीत चतुर्वेदी का। छियानबे में चयन करना है सही आंसर, बताइए। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कानपुर के रसिक समाज से किस कवि का संबंध था, तो विकल्प नंबर आपका सही आंसर है प्रताप नारायण मिश्र का। सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। प्रताप प्रताप नारायण मिश्र, भारतेंदु, अंबिका दत्त व्यास या नवनीत चतुर्वेदी। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या होगा देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर संतानवे पूछा गया है कि बामारन रंजन के लेखक कौन माने जाते हैं। संतानवे में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है बामारन मंजन।
बामा रन रंजन के लेखक कौन माने जाते हैं, ये पूछा गया है। तो आप सभी का बिल्कुल सही आंसर है संतानवे में शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं, राजा लक्ष्मण सिंह हैं, श्रीधर पाठक हैं, हरिऔध हैं। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर है शिव प्रसाद सितारे हिंद। शिव प्रसाद सितारे हिंद आपका विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी नवजागरण को हिंदू जाति का नवजागरण किस आलोचक ने माना है? अंठानबे में चयन करना है डॉक्टर नगेंद्र ने, रामविलास शर्मा ने, डॉक्टर नामवर सिंह ने या फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। बताइए क्या होगा सही आंसर। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, हिंदी नवजागरण को हिंदू जाति का नवजागरण किस आलोचक ने माना है? तो वह आलोचक है कौन? रामविलास शर्मा, डॉक्टर रामविलास शर्मा। बी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। भारतेंदु जी ने किस नाटक में केवल नारी पात्र, भारतेंदु जी के किस नाटक में बताइए केवल नारी पात्र हैं? वह नाटक है नील देवी, श्री चंद्रावली या फिर प्रेम जोगिनी या फिर मुद्रा राक्षस। हाँ D V gamer ji. Question number निन्यानवे में बताना है क्या होगा सही आंसर। भारतेंदु के किस नाटक में केवल नारी पात्र हैं? तो निन्यानवे का आपका सही आंसर है श्री चंद्रावली। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सौ पूछा गया है, भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र ने कुल कितनी काव्य कृतियों का सृजन किया है? सौवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बताइएगा साठ, पैंसठ, सत्तर या पचहत्तर। क्वेश्चन नंबर सौ का सही आंसर चयन करना है। भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र ने कुल कितनी कृतियों काव्य कृतियों का सृजन किया है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है इन्होंने सत्तर, सत्तर यानी कि विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। सभी लोग लाइक अवश्य कर लेंगे। सौ क्वेश्चन अपने यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक क्या पूछा गया है, लाइक अवश्य कर लीजिएगा सभी लोग। समालोचना का सूत्रपात हिंदी में एक प्रकार से भट्ट जी और चौधरी साहब ने किया है। ये किसकी पंक्ति है? एक सौ एक में आपके लिए चयन करना है, बताइए।
शतक पूरा हो गया अपना, बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक में चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है, चार विकल्प हैं और आनंद जी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा इसी का शर्मा जी, विकल्प नंबर सी यानी कि रामचंद्र शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो पूछा गया है, महत्वपूर्ण है, भारतेंदु मंडल के किस लेखक को उस युग का अत्यंत सजग, सतर्क, गहरी सूझबूझ वाला तथा भारतेंदु का सफल उत्तराधिकारी माना जाता है? बताइए किसको? प्रताप नारायण मिश्र को, या फिर यहाँ पर लाला श्रीनिवास दास को, बालमुकुंद गुप्त को, या फिर जगमोहन सिंह को। एक सौ दो में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? और एक सौ दो में आपका सही आंसर है बाल मुकुंद गुप्त को। किन को माना जाता था? बाल मुकुंद गुप्त को माना जाता था। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी जो है वह सही आंसर होगा, विकल्प नंबर तीन होगा सही आंसर आप सभी का। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन पूछा गया है, क्या पूछा है कि राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद द्वारा रचित कहानी संग्रह बताइए। कौन सा कौन सी रचित कहानी संग्रह है? बामा मनोरंजन है, मनोहर कहानी है, हास्य रतन है, कथा कुसुम कलिका है। राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद द्वारा रचित कहानी संग्रह पूछा गया है एक सौ तीन में, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा बामा मनोरंजन। बामा मनोरंजन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर एक सौ चार पूछा गया है, भारतेंदु मंडल के लेखकों की सर्वप्रमुख विशेषता क्या रही है? एक सौ चार में आपके लिए चयन करना है, बताइए कौन सी विशेषता थी? इनके कृतित्व में राष्ट्रीय भावना मुखर हुई। ये सभी पत्रकार थे और किसी न किसी पत्र का स्वयं संपादन करते थे, या फिर यहाँ पर इन लेखकों में अधिकांश नाटककार थे, या फिर इन्होंने हिंदी साहित्य की अभिवृद्धि में प्राणपण सहयोग किया है। तो क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ चार का सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी। ये सभी पत्रकार थे और किसी न किसी पत्र का स्वयं संपादन करते थे। बी वाला विकल्प जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। एक सौ पांचवा क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का स्टील किसे कहा है? बताइएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, बताइए, चयन कीजिएगा। चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि इन्होंने कहा है प्रताप नारायण मिश्र को, काशीनाथ खत्री को, बालकृष्ण भट्ट को, या फिर लाला श्रीनिवास दास को।
क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और सी बहुत सारे लोग बता रहे हैं एक सौ पाँच में एक सौ पाँच का सी आपका यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि बालकृष्ण भट्ट जी को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का स्टील कहा है। ये वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इस प्रकार के जो है यहाँ पर एक सौ पाँच क्वेश्चन आज की क्लास में अपने कंप्लीट हो गए हैं। तो सभी के लिए जो है लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। अभी जो है अपनी दस बजे वाली क्लास भी होगी, दस बजे वाली क्लास भी करवाई जाएगी जहां पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं, तो उससे भी सभी लोग जुड़ेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, और सभी लोग लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इशिका शर्मा जी, राजीव जी, रेशमा जी, लवली जी, रमा जी, तनु जी, राजीव जी, अशोक जी और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अनिल जी, डीवी गेमर जी, रोहिणी जी, धनंजय जी, आनंद जी, संगीता जी, शबनम जी और दीपक जी और पूर्णिमा जी, नीता कुमारी जी, सुनैना जी और फाहिम जी, पूर्णिमा जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुकनत जी, छवि जी और मंजू देवी जी, साधना जी, बिंदु जी, शिल्पा जी, पार्वती देवी जी, अंश जी और तन्मय शर्मा जी, मंजू देवी जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्रिएटिव आर्ट्स जी, पिंकी जी, रेशमा जी, अनिल जी, फिर कभी अब जो है अपन और अगले संडे को रखेंगे एक लंबी और क्लास। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पुष्पा भारती जी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अशोक जी और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जो है दस बजे जुड़ना है और।